हेलो डियर स्वागत है आपको अपना यूट्यूब चैनल क्यमेस्टी पॉइंट पूर्णिया में मैं हूँ आपके साथ परदीप सर और सुरवात करेंगे आज से चप्टर वाइज इंपोर्टेंट कुश्चन चुकि आपको एक्जाम की तयारी करनी है और एक्जाम में जान चते हैं अच्छे अच्छे चाते हैं और निदी से जूरिए हमारे टेलीग्राम चल में कोने की संख्या तो आप देखना चाहते जल्दी सियाश नो बोलिए और आपको मैं दिखाता हूं चलिए यह आपका यूनिट सेल और यूनिट सेल में देखे कोने का अगर गिनेंगे तो देखो भाई यह जो गेंध दिख रहा ना पर हाओ हो दिख्र 22 sunlight वें यहांगे को ऐला है वह गिना लेना फार मगा आपड़ Newton मैं को ओने सब्सक्राइब के फिर से आपका है योनिट है के परामीटर स्ब्सक्राइब होते Хए आपको दिखुछ रहा होगा तो आपका तो तो बताएं परामिटर या प्रचाल पूछेगा तो आपके कितने होंगे छे नेक्स्ट कोश्चन फिर आते हैं नेक्स्ट आपके स्क्रीन पर सरल गनिया कोष्टिका में कुल परमानू संख्यां होता है अगर कोई पूछेगा स्रल गनिया कोश्चिका में कुल परमानू होता ता आप क्या बोलेंगे एक होता है कैसे होता है तो मैं आपको बता दूँ जरास इसको बडा गोर से समझेगा यहां मैंने लिखा यूनिट सेल सिंपल क्यूबिक बोडी सेंटर और यह विस सीलिका है और आपको याद रखना है बोडी सेंटर का मतलब होता है इसमें परवानु केबल कोना पर होता है इसलिए और एक कोना का योगदान होता है नहीं कोल परमानु इसमें और बोडी सेंटर की बात करें कुल परमानु कोने का लावे बोडी में रहाता है तो यह इसका उन्यार होगा और परमानु कोने कोने पर राता है तो कोना हो गिया एक और फेस से छो गुना एक बटर दो करेंगे तीन आएगा तीन एक चार होगा टोटल चार होगा और यहाँ जो हमने लिखा बोल्यूम अक्यूपाइट बाइद पार्टिकल इन पर्सेंटेज यानि कितना पर्तिसत यह छेकता है तो सरल गनिया का संकुलन हम लोग बोलते हैं वह होता बाबंद संवलव चार परतिसत और दुसरा का होता है और सट पर्सेंट और तीसरा होता है चौतर पर्सेंट अब याद रखेंगे सब्सक्राइब कोश्टिकल परमानू कितना हो गया एक नेक्स्ट कोश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा होग इसका correct answer होगा 2 अभी मैंने बताया अंता के इंदित घनिया एक अकोस्टिका में कुल परमानू होगा दो नेक्स्ट कोश्चन देखिए फलक के इंदित घनिया का कोश्टिका में कुल परमानू होता है option है आपका एक दो तीन चार अभी मैंने ज़स्ट आपको बताया फलक क बच्चे को जनकारी मिल जाए कि चलिए अब ऑब जेक्टिव का लाइब सुरू हो चुका है नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए इका को स्थिका में कितना परतिसत होता अभी मैं ने बताया था ढूर हो गया आपके लिए अन्ता के विले इह आ पुछेगा तबावनदसमनों दिन परतिस अगर आपको कोई पूछेगा फलक के इसका चोहतर परतिसत तो चलिए नेक्स्ट कोश्टन की ओर हम लोग जाते हैं यह है आपके लिए नेक्स्ट कोश्टन बताइए इसका आंशर आपको खुद देना है बताइए कोश्टिका में स तो एक सौमें से जितना होता है उसको घटा देंगे जैसे यहां ही अगर इस तरह का कुश्चन रहाता फलक के अंदित गानिया एक कोश्टिका में रिक्तियां का वैड का संकुलन छमता कितना होगा तो आपको यहां पर एक सो में से चोहतर घटा ते तो आपका आता कितना 26% यह वाइड का है अगर फलक केंदित का राता तो चोहतर परति सत्थ चलिए नेक्स्ट कोश्टन आपके लिए यह रहा बहुत ही लाजवाब सवाल इस तरह के कुश्चन पूछे जाते हैं इन में से कौन क्रिस्टिलिया ठोस है या ऐसा कुश्चन पूछ सकता है इन में से क चुश्चन को देखते हैं इन में से कौन क्रिस्टिया ठोस है एक बात आप याद रखना कांज का कोई भी टाइफ हो रबर का कोई भी टाइप वह पीज को पॉलितीन हो यह सब अगर टैफलान हो यह सब आपको बोलक के परकार एं इसको छोड़कर जो होगा वही आपका क्रिस्टिलिया ठोस होगा, इंग्लीच में बोलेंगे क्रिस्टिलाइन सॉलेट और इसका दूसरा नाम रवादार ठोस भी है अब चलिए आंसर देखते हैं इसका क्या होगा तो इसका आंसर हो जाएगा ही रा नेक्स्ट कोस्चिन आपके लिए ये रहा इन में से कौन और क्रिस्टलिये ठोस है मैंने अभी ज़स्ट बताया काच रवर बहुलक जो है ये और क्रिस्टलिये ठोस है तो इसका सही आंसर क्या होगा बच्चो इन में से सभी काच भी है रवर भी है बहुलक भी है और क्रिस्टलिये ठोस है अगर इस तरह के का घनत्व क्या होता है यानि हम आपको दोस्ट पर हाएं होंगे दोस्ट में देखें होंगे सौट की दोस्ट के कारण क्रिस्टल का घनत्व क्या होता है तो सबसे पहले आपको यह जाना कि सौट की दोस्ट में क्या होता कि परमानू का क्या होता है समान संक्या में धनायन और लिए जो सोट की तो साय आयनिक योगिक में पाई जाते हैं तो समान संक्या में धनायन और इनायन जो घॉते हैं तो बताइए जब परमानों घटेगा जिसके कारण इसका घनत भी घटता है तो अंसर हो गाइसका क्या घटता है अब आईए कैसे देखिए यहां में आपको यहां से गैब कर दिये भी मेनस यहां से गैब कर दिये एपलस यहां से और कोई जो है दिनायन या धनायन गैब है तो बताईए यहां से परमानू गया है परमानू जाने के कारण उसका दरमान तो घटेगा दरमान भाईया जब परमानू गैब होगा तो दरमान घटेगा और हम लोग जानते हैं घनत बराबर होता है गार्वआ बढ़ेगा तो घटेगा तो घटेगा समझ में आ अगर इस तरह के सुझन रहेंगे सोट की दोस्के कारण क्रिश्टल का घनत्व क्या होगा तो आपका अंसर होना चाहिए घटता है क्या याद का घटता है चलिए आगे बढ़ते हैं आपके लिए यह रहा बहुती महतपुर्ण प्रस्ण जो आपको बारा नमर में दिख रहा है देखी यह कुश्चन है फ्रेंकल दोस्ट के कारान क्रिश्टल का घनत्व क्या होता है यह बोर्ड में भी कुश्चन पूछा गया है इस तर परमानु गयब नहीं होता इसी क्रिश्टल में रहता है बस उसी के अंतराकासी अस्थान में आ जाता है चुकि परमानु इस क्रिश्टल से गयब नहीं हुआ है नहीं आया है तो आपका सकते हैं दरमान अंचेंज होगा यानि नहीं बदलेगा उसी तरह घनत भी इसका नही ही बदलेगा मैं आशा करता हूँ आपको यह नया टेक्निक वाला वीडियो नया टेक्निकल वीडियो अच्छा पसंद करते होंगे पसंद आ आपके लिए क्रिस्टल के रंगीन होने कारण क्या है यह भी यार बोर्ड में कोश्चन पुछा गया है आपको कोश्चन में मिल जाएगा तो इसका सही आंसर है एपकेंद्र के कारण ही क्रिस्टल क्या होते हैं रंगीन होते हैं क्रिस्टल के रंगीन होने कारण क्या है बच् सुद्ध४ अर्द्चालक होता है इसमें हम बताएते घर वोरन को मिलाएगे तो पहले वाले गूरूप को मिलाओवे तो पीटायब होगा और बाद वाले ऑईर होगे आइंड टाइप से करेंट पास करेंregel पैस कर जाएगा वो जाएगा तो से करेंट पास ने करेंगा वोगा और उसका विदी के लुष्ज हालो नहीं लकरी इन मेंसे कुछ तो अलक श्रुपियां सब्सक्राइब है कि अगण should ya लुक्त में अग्र पूरा तो आप पूरा इस तरह की प्रश्ण को आप बना पाएंगे याद रखेंगे चलिए इसका साही आंसर हमारा क्या है ऊक्या है उटू क्या है ओक्टू अब गए घर दिक रहा है यह तो यह पहले क्या करेंगे कोई भी चीज देगा नहीं चार अप्शन दिया हुआ इस तरह कि अगर आप Euro को जूडिएगा इलक्टरण को जूडिएगा तो यह तो स्वंसंख्या होगा तो तो फक्र का क्यों सम्झ्या होगा अगर पारा मेंगनेटिक होगा और रखेंगा लीओ दू वैसे अगर oxygen का परमानु संग्य हम लोग जानते है 8 होता है दो oxygen है तो 8 दुना 16 electron होगा यहां बोरन का परमानु संग्या 5 होता है 5 दुना 10 electron तो B2 में 10 electron O2 में 16 electron दोनों तो समसंग्या है होना चाहिए यह होना चाहिए यह दोनों क्या है याद रखेगा यह होना चाहिए इस्टरिक के अनुसार लेकिन यह दाय मैंगनेटिक नहीं है यह पारा मैंगनेटिक है चलिए आगे question आपके लिए इन में से कौन परती चुम्ब क्या पदार्त है वही आभी आप जो मैंने आपको ट्रीक इसका सही आंसर होगा ऑल अब दीज दोगो सी एन मैनस है सी में परमानु संख्या छो नाइट्रोजन का साथ तेरह एक मैना से एलेक्टन गरहन किया तेरह चाहुदा ओटू मैनस है तो आर्दूना सोलदू आठारा एनो पलस है तो साथ पंदरह पंदरह पलस चार्जा एक प्लस दोठीओ ओखिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ही अच्छा से बनाया गया है और नेक्स्ट अग कि अर्पार होता है अगर आपसे कोई पूछेगा तो कहिए का होता है चौ अगर आपसे कोई होता है बारह तो आप FCC रहेगा तो बारह आप याद रखेगा question है कि इन में से कुण बिदूत के सुचालक है चार परकार का कि रिष्ट्रिय ठोस का जब वर्गी करण बताये थे तो ये चार परकार कोते हैं आयनिक ठोस, धात्विक ठोस और आन्यूक ठोस, आयनिक ठोस में यहां अपवाद है अप क्या है कि ये पीगली होस्ता हो, या दरब अवस्ता हो उसी भिक्क हो सुचालक होते हैं रही नहीं होता है सब्सक्राइब आगे बढ़ते हैं कांच को कहा जाता है जिसके कारणी से अतिसितित दरब कहा जाता है इंग्लिश लिक्विड नेक्सट क्विश्चन आपके एक स्कृप्र फलक के इन में से कोई नहीं चलिए आपका टीक मारेंगे अगर आप टीक नहीं मारना इसका क्या होगा सरल घनिया होगा नेग्स्ट क्वेशन आपके लिए कंप्यटर महराज दिखाईए इन में सब्सक्राइनें घृप यो से देखोल बैया है अगर पुचेगा इन में से कौन हेल धात्वीं थो सै तो जो दातु reteलोगा दात्वीडस अधात्व और सासन्योजक्तोस गका और जो अनु होगा अनु में जो टूटेगा जो आयन से मिलकर बना होगा वो अइनिक थोस है तो क्वेस्चन क्या है इन में से तोस है इनिक थोस हमारा देखो भाई या शीचेक शिछ बेंजिन जो है आपका अनुके रूप में है सियो टू अनू के रूप में है डायमन तो आपका सन्योजग्ठोस है डायमन मतलब हीरा और बचा क्या एल आई एफ जो है यह लिथियम पर प्लस चार्ज होगा फलोरीन पर मेनस चार्ज होगा तो हमारा सही आंसर क्या होगा एल आई एफ असा करता हूं कि इन 25 को आप समझ ग कीजिए और अगर नेक्स वीडियो चाहते हैं तो जूरे रहे इसी तरह से अगले दिन नेक्स वीडियो अपलोड किया जाएगा धनिवाद